हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरे साब से अच्छे होगा रश्ची से प्रफिशन कर रहे होगे जैसा कि आपको बताए कल मैंने इसी टॉपिक वीडियो बनाई थी एससी सीप्यो टार्गिट रिस्कोर पे तो कुछ से उसमें डाटा की मिश्टेक हो गई थी 2022 का जो डाटा तो यह औव्यस जी बात है कि यह कमेंट तो आएंगे ही तो यह मैंने कल डिसकस कर दिया था यही चीजे मैं डिसकस कर बताने वाला हूं जल्द यल्दी लास्ट मुश्किल से 5 या 6 मिनिट का वीडियो बनाऊंगा मैं इसको तो जो कल की गलतिया थी उनको क्लियर करके आज एक सई तरीके से कट ओफ का डिसेजन कर रहे हैं बन तो यहां पर देखिए सबसे बहले यह सलाइड थी लास्ट फाइव यर की वेकेंसिया का ट्रेंड तो आप फोटो देख लेना इसमें जो वेकेंसिया जो हैं आपकी दिली पुलिस की उस एक सो सी के बाद यह एक सो एक ह है वो फी मेल की जो चार-पांस सालों में सबसे ज़्यादा है बस इतना साल है उसके अलावा जो यह पे मेल की वेकेंसिया है उसके लावा आगे चलते हैं इसके लावा कट ओफ मैं बिल्कुल बात नहीं करूँगा कल मैंने बात कर ली थी कल की वीडियो आप लोगों देख लिए बागी कट ओफ देख लेना सिनेरियो पांदर सो बीस रहता है कभी-कभी तो यह नंबर ओफ क्वालिफाइड कंडिट है ठीक है यह अपनी अपनी काटिगरी कट ओफ है देख लेना उसके लावा यहां पर मैंने गलतिया कर रहा हूं जैसे मेरे सबसे पहले यहां गल की अटग है इसमां किसी प्रदल कोई दिक्कित नहीं है ठीकै अगला यहां पर गलतियां ठीके उब उसके लावा 2023 में एक डाटा गल्थ हो गया यहाँ पर 325 लिखा गया था जो कट ओफ थी 344 थी उसके हिसाब से फिर ज़्यादा कुछ changes हुआ नहीं जो red में लिखा है वो पहले विडियो का चीज है और जो अब लिखा है वो आज का है ठीक है तो आज की बंदे अभी भी मुझे कोई फरक नहीं है EWS के 340 से 345 यह मैंने कट ओफ थोड़ी कम बताई थी क्योंकि यहाँ पर 317 लिखा हुआ था तो यहाँ पर 345 मैंने बताई है अभी के टाइम पर तो यहाँ पर ध्यान रगए जो नीचे नीचे लिखा है मैंने 345, 340, 345 यह कट ओफ जानी ही जानी है इसके टार्गेट लेना ही लेना है आपको इसके लाब मैंने SC कट ओफ जो 322 बताई थी वो ना बताके 310 से 315 की रेंज जो क्योंकि वेकेंसिया इनकी साथ ही थी जो कि अब 13 है एक्चुल मैं तो उसकी बेसे जो कट ओफ गटी है वो है और SC के टिगरी की सेम जो 310 मैंने पिछली वीरियो में बताई थी वही है तो आपकी जो फाइनल कट ओफ है 345 फोर जनरल, 340 फोर EWS 345 फोर OVC जनरल के बरावरी बताई है क्योंकि ज्यादा फरक नहीं पढ़ने वाला टार्गेट आपको उत्ता ही रखना है 1-2 मार्क्स या 3-4 मार्क्स का कुछ फरक पढ़े तो बात की बात है एक्जेक्ट मैं बता नहीं सकता SC के डिगरी का 310 से 315 एक्जेक्ट इसमें आपका हो जाएगा आराम से इससे कम ही जाएगी SC के डिगरी 310 बहुत है इससे अगर एक दो नंबर आगे बीशे चली जाए तो बात लगे वरना इतना आइडियल है SC के डिगरी में कोई दिखे तो सकती है महिलाओं की बात कर लेते हैं महिलाओं में देखो डाटा 2022 का गलत हुआ था 317 यहाँ पे लिखा गया था मेरी कट अफ वहीं है महिलाओं के लिए 339 यह डाटा गलत था यहाँ पे कुछ और लिखा गया था पहले 3314 314 लिख दिया था मैंने तो उसकी वैसे कुछ फरक नहीं है 339 महिलाओं की महिलाओं की वैकेंसियों कोई फरक नहीं है EWS की 330 OBC का 332 SC का 305 और ST का 295 यह आपकी कट अफ है दिल्ली पलिस SI के लिए महिलाओं के लिए ठीक है आगे बढ़ता है यहाँ पर लास्ट 5 यर की मैंने वैकेंसिय दिखाई थी वैकेंसियों में कोई किसी प्रकार की कोई दिक्कित नहीं है यह CAPF की सारी वैकेंसियों सारी करेक्ट है यहाँ पर दिखेंगे लास्ट 5 यर की कट ओफ और Targeted Score for CAPF उपर का mail के CAPF लिए इस जो यहाँ पर नम्मर दिये हो उत्ता माक्स लिया होगे तो आपका सेलेक्शन हो जाएगा एक पोस्ट के लिए ठीक है यहाँ यहाँ पर डाटा 222 का पूरा ही गलत हुआ था mail के लिए यहाँ पर जो जनरल कट ओफ थी कॉट ओफ रहने वाली है वो आपकी रहने वाले यूओ आर के लिए 295 से 300 यह आपकी आइडियल है इससे ज्यादा नहीं जाएगी इससे कम चली जाएगी लेकिन ज्यादा नहीं जाएगी इसके लाबब है EWS का 280 है 280 प्लस मिनियूम होना चाहिए इसके उपर जाएगी इससे कम आपको टारगेट नहीं करना चाहिए इसके लाबब है OBC का देख सकते तो OBC का यहाँ पर 275 है 275 आपको टारगेट करना चाहिए ठीक है C.A.P.F. में सेलेक्शन के लिए लाश्ट पोस्ट के लिए बता दी जो की मोश्टली C.A.P.F. की जाएगी C.A.P.F. की जाएगी C.A.P.F. की वो मैंने कट आफ बता दी इसके लाब फीमेल का देख लो तो फीमेल की कट आफ में कोई दिक्कित नहीं थी फीमेल कट आफ बस यही थी थी थोड़ी ज़्यादा बता दी थी क्योंकि मेल की कट आफ मैंने देखी थी यहाँ पर तो उस विएसे फिर यह प्रेडिक्ट होगे गलत होगी थी और साही तरीके से वर्क नहीं किया जैसा ही मान लीजिए कुछ रिजन रहे तो आज का जो आपका करेक्ट है तो 300, 298, 4EWS, 290, 4OBC, SC 250, ST का 245 यह आपका फीमेल के लिए यह आपका मेल के लिए इसी के साथ थैंक यू कुछ गलतियां होई उनके लिए सौरी तहे दिल से मैं गलतियां करना चारा था मैं थोड़ा मैंने थोड़ी महनत करी थी लेकिन वो वीडियो किसी रिजन से गलत हो गई तो मुझे भुराद लगा इस चीज़ का तो मैंने इस चीज़ को सुधारने की कोशिस करी है इसी के साथ जै हिंद जै बारत बाई